नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand आदिवासी महोत्सव का आगाज, सीएम ने एकजुट होने का किया आह्वान। विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर Ranchi में Jharkhand आदिवासी महोत्सव की शुरुआत हो गई है। इस मौके पर दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने आदिवासी समाज को पढ़ाई पर ध्यान देने की सलाह दी। वहीं Cm Hemant ने आदिवासियों को एकजुट होने का आह्वान किया है। रंगारंग प्रस्तुति के साथ दो दिवसीय Jharkhand आदिवासी महोत्सव का आगाज बुधवार 9 अगस्त को हो गया। विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर राज्य सरकार द्वारा आयोजित इस महोत्सव का उद्घाटन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गुरुजी शिबू सोरेन के साथ किया। बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान में आयोजित इस कार्यक्रम में आए अतिथियों का स्वागत सखुआ का पौधा और अंगवस्त्र देकर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने किया है। इस मौके पर कांग्रेस विधायक जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह और विनोद सिंह भी मौजूद थे। महोत्सव के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा आदिवासी संस्कृति पर आधारित जहां डाक टिकट जारी किया गया, वहीं 35 जनजाति पर लिखी गई किताबों का भी विमोचन किया गया। Jharkhand के सभी स्कूलों में गठित होगा इको क्लब। Jharkhand के स्कूली बच्चे अब अपने स्कूल में ही पर्यावरण संरक्षण के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। बच्चों को पर्यावरण संरक्षण और अन्य जानकारी देने के लिए Jharkhand के 3000 स्कूलों में इको क्लब का गठन किया जाएगा। सरकारी स्कूलों में पांच चरण में इको क्लब गठित करने की कवायद शुरू हो गई है। पहले चरण में सभी उत्कृष्ट स्कूलों में, वहीं दूसरे चरण में कस्तूरबा गांधी आवासीय और Jharkhand आवासीय बालिका विद्यालयों में, तीसरे चरण में आदर्श विद्यालयों में और चौथे व पांचवें चरण में बचे हुए स्कूलों में इको क्लब का गठन होगा। बता दें, इको क्लब का गठन प्रशिक्षित सीआरपी बीआरपी की देखरेख में किया जाएगा। विद्यालय स्तर पर गठन करने के साथ साथ उन्हें प्रशिक्षित भी किया जाएगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इसे संबंधी आदेश जारी कर दिया है। Jharkhand आदिवासी महोत्सव, दिसोम गुरु व Cm Hemant ने दी बधाई। आदिवासी परंपराओं की झलक और संस्कृति की पहचान लिए Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 की शुरुआत हो गई। समारोह के उद्घाटन में दिसोम गुरु शिबू सोरेन, Cm Hemant सोरेन के अलावा कई मंत्री मौजूद थे। कार्यक्रम की शुरुआत दीपक प्रज्वलित करके की गई, लेकिन उससे पहले मणिपुर हिंसा में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि भी दी गई और उन सब की आत्मा की शांति के लिए एक मिनट का मौन भी रखा गया। आदिवासी महोत्सव को लेकर खुशी जाहिर करने की कार्यक्रम को संबोधित करते हुए दिसोम गुरु ने कहा है कि आदिवासी देश ही नहीं पूरी दुनिया में है। उन्होंने कहा है कि आदिवासी जीवन जीने के लिए अपनी परंपराओं के अनुसार खाने के प्रयास में लगा रहता है। आदिवासी जीवन जीने के लिए मजदूरी करता है।
Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने Ranchi में बीजेपी पर साधा निशाना। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय महासचिव और Jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा है कि भारतीय संविधान में मजबूत प्रावधान, अनुकूल व्यवस्था और सटीक प्रयोजन के कारण ही भारत में आदिवासी सुरक्षित और संरक्षित हैं। श्री पांडे ने कहा है कि कांग्रेस का दृष्टिकोण हमेशा से सकारात्मक और आदिवासियों के हित में रहा है और यही कारण है कि कांग्रेस की चाहे कोई भी सरकार रही हो, लेकिन वह जनजातीय मुद्दों और आदिवासियों के मामले पर संवेदनशीलता का परिचय देते हुए वैसे निर्णय लेती थी जो आदिवासियों को साथ ही जल, जंगल, जमीन और प्रकृति के अनुकूल हो। Jharkhand की राजधानी Ranchi के बनहोरा जतरा मैदान में विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर आयोजित आदिवासी गौरव महासभा में वे बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। साहेबगंज में लगातार बारिश से तेलो डाइवर्सन पर चढ़ गया पानी। Jharkhand के साहेबगंज में लगातार दो दिनों से हो रही बारिश की वजह से मंगलवार की रात बोरियो बरहेट मुख्य पथ पर स्थित तेलो डाइवर्सन पर पानी चढ़ गया। इस वजह से सुबह चार बजे से इस मार्ग पर वाहनों का परिचालन भी ठप हो गया। सुबह नौ बजे पानी घटने के बाद वाहनों का परिचालन शुरू हुआ। बता दें, पाँच घंटे तक दोनों ओर वाहन खड़े रहे। साहेबगंज निवासी पंकज यादव ने बताया है कि वह घर का सामान लेकर अपने घर जा रहा था, लेकिन डाइवर्सन पर पानी बढ़ जाने के कारण रास्ते बंद हो गया। Ranchi से आने वाली गाड़ी भी जाम में फंसी रही। पैदल यात्री एवं बाइक चालक टूटे पुल से पार हुए। स्कूल भवन के उद्घाटन कार्यक्रम में पारा शिक्षक के गाने पर लौंडा डांस, मंत्री थे मौजूद। चतरा के हंटरगंज का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल मंगलवार को Hunterganj plus two high school के नए भवन का उद्घाटन हुआ था। इस कार्यक्रम में लौंडा नाच कराया गया। खास बात यह है कि यहाँ पर Jharkhand सरकार के मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी मौजूद थे। बता दें, चतरा जिले के हंटरगंज में Jharkhand सरकार के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता मंगलवार को हंटरगंज के प्लस टू कार्मिक उच्च विद्यालय और गेरुआ में आयोजित उद्घाटन समारोह में पहुंचे। इस दौरान मंत्री सत्यानंद भोक्ता विद्यालय के नए भवन और पेयजल आपूर्ति योजना का उद्घाटन विधिवत रूप से पूजा अर्चना और फीता काट कर किया। हालांकि यह कार्यक्रम उस वक्त विवादों में आ गया जब यहां लौंडा डांस कराया गया। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। कुएं में उतरे पिता पुत्र की मौत, बकरी बचाने के चक्कर में गई जान। Jharkhand के साहेबगंज के रांगा थाना क्षेत्र के केंदुआ चौक पर एक बकरी को बचाने के क्रम में पिता पुत्र की मौत हो गई। केंदुआ निवासी 45 वर्षीय इकबाल शेख के घर के अंदर स्थित कुएं में बुधवार दोपहर एक बकरी गिर गई। उसे निकालने के लिए इकबाल शेख का उन्नीस वर्षीय बेटा मुस्तकीम शेख कुएं में उतरा। ऑक्सीजन की कमी होने के कारण वह उसमें बेहोश हो गया। ऊपर से पिता व स्वजनों ने आवाज़ दी तो कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। इसके बाद इकबाल भी रस्सी के सहारे कुएं में उतरा। बेटे को अचेत अवस्था में रस्सी के सहारे बाहर निकलवाया गया। वहीं बकरी भी सही सलामत थी, उसे भी निकलवा दिया गया।
डुमरी का चुनावी जंग, झामुमो के गढ़ में सेंध लगाने की तैयारी में एनडीए। डुमरी विधानसभा उपचुनाव के लिए चुनावी डुगडुगी बजते ही सियासत तेज हो गई है। 5 सितंबर को होने वाले इस विधानसभा उपचुनाव पर सबकी नजरें टिकी हुई है। सत्तारूढ़ दल के लिए यह चुनाव लिटमस टेस्ट की तरह है, वहीं विपक्ष के लिए यह चुनाव किसी प्रतिष्ठा से कम नहीं। इस सीट को जीतने के लिए सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पिछले कुछ दिनों से तैयारियां शुरू कर दी थी। अब चुनाव की घोषणा होने के बाद यह तैयारियां कितना रंग लाता है वो समय बताएगा। हालांकि सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद को उम्मीद है कि दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की क्षेत्र में रही छवि और सरकार के कामकाज के आधार पर जनता एक बार फिर Jharkhand मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी बेबी देवी को प्रचंड वोट देकर जिताने का काम करेगी। राहुल प्रियंका गांधी की होगी Jharkhand में बड़ी सभाएं। Jharkhand Congress politics affairs committee की बैठक बुधवार को प्रदेश कार्यालय में आयोजित की गई। इस बैठक में पार्टी संगठन को मजबूत करने के साथ साथ राज्य में आने वाले दिनों में राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की रैली आयोजित करने का प्रस्ताव पारित किया गया। प्रभारी अविनाश पांडे की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में जहां राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता बहाल होने का स्वागत किया गया, वहीं लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर विस्तृत चर्चा की गई। बैठक की जानकारी देते हुए प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा है कि राज्य में प्रदेश और जिला स्तर पर सभी इकाइयों की नियुक्ति हो गई है। प्रखंड और पंचायत स्तर पर जो पद खाली हैं उसे अभी पंद्रह दिनों में भर दिया जाएगा। Ranchi के बरियातू में मिट्टी में दबने से मजदूर की मौत। Ranchi के बरियातू में सड़क खुदाई के दौरान एक मजदूर मिट्टी में दब गया, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मजदूर के परिजन भी मौके पर पहुंच गए। बता दें, राजधानी के बरियातू में मिट्टी में दबने से मजदूर की मौत हो गई। उसे किसी तरह मिट्टी से बाहर निकाला गया और आनन फानन में उसे अस्पताल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मजदूर की शिनाख्त आकाश भूइया के रूप में हुई है। वह पलामू जिले के पांकी थाना क्षेत्र का रहने वाला था। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजवा दिया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। मुख्यमंत्री को ईडी के नोटिस से आक्रोशित हुए सत्ताधारी दलों के नेता। प्रवर्तन निदेशालय Jharkhand में अवैध तरीके से की गई जमीनों की खरीद बिक्री और घोटाले की जांच कर रही है। इसी क्रम में ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को 14 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया है। इससे पहले पिछले वर्ष नवंबर महीने में भी ईडी ने अवैध खनन मामले में हेमंत सोरेन को पूछताछ की थी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जब पहली बार ईडी ने अवैध खनन मामले में पूछताछ के लिए बुलाया था, तब राज्य में ईडी की कार्रवाई को भाजपा के इशारे पर हुए कार्रवाई बताकर झामुमो, राजद और कांग्रेस का विरोध राजधानी की सड़कों पर दिखा। इस बार जब अवैध तरीके से जमीन की खरीद बिक्री के मामले में ईडी ने पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री को तलब किया है, तो फिर से सत्ताधारी दलों में आक्रोश दिख रहा है।
विश्व आदिवासी दिवस पर कांग्रेस का आदिवासी गौरव महासभा। Jharkhand कांग्रेस ने विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर आदिवासी गौरव महासभा का आयोजन किया। इस मौके पर आदिवासी पुरुष और महिलाएं पारंपरिक लिबास में नजर आईं। वहीं इस मौके पर बंधु तिर्की ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला है। बता दें, बुधवार को विश्व भर में आदिवासी दिवस धूमधाम से मनाया जा रहा है। राजनीतिक पार्टियां भी आदिवासी दिवस के अवसर पर तरह तरह के कार्यक्रम आयोजित कर रही हैं। वहीं एआईसीसी के निर्देश पर देश भर में विश्व आदिवासी दिवस को आदिवासी गौरव महासभा के रूप में मनाया जा रहा है। Jharkhand कांग्रेस की ओर से जतरा मैदान बनहोरा में आदिवासी गौरव महासभा का आयोजन किया गया। डुमरी उपचुनाव में जयराम महतो की क्या होगी भूमिका? डुमरी में उपचुनाव की घोषणा हो चुकी है। सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेता पिछले कुछ महीनों से इस क्षेत्र में सक्रिय हैं, लेकिन इस बीच राज्य के एक उभरते हुए नेता जयराम महतो भी खूब सक्रिय हैं। इस उपचुनाव में उनकी क्या भूमिका होगी, वो खुद चुनाव लड़ेंगे या फिर किसी पार्टी को अपना समर्थन देंगे, इसे लेकर बहुत बातें हो रही है। बता दें, डुमरी में उपचुनाव होने जा रहा है। इंडिया प्रत्याशी के रूप में दिवंगत जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी बतौर मंत्री पहले से मैदान में हैं। एनडीए का स्टैंड अब तक क्लियर नहीं हुआ है कि प्रत्याशी आजसू का होगा या भाजपा का। वहीं दूसरी ओर डुमरी के टाइगर के रूप में मशहूर जगरनाथ महतो के असमय निधन के बाद इस सीट को निकालने के लिए झामुमो ने एड़ी चोटी लगा दी है। खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मोर्चा भी संभालते हुए हैं। गिरिडीह में पाँच करोड़ की लूट मामले में आधा दर्जन गिरफ्तार। Jharkhand के गिरिडीह टुंडी मुख्य मार्ग पर ताराटांड थाना क्षेत्र के मोहलीडीह बुटबरिया के पास वाहनों से हुई लूट मामले का पुलिस टीम अब तक खुलासा नहीं कर सकी है। लूटपाट कांड को अंजाम देने वाले अपराधी फिलहाल फरार हैं और पुलिस उन्हें दबोचने के लिए छापेमारी कर रही है। फिलहाल इस मामले में पुलिस को कुछ सफलता हाथ लगी है, जिसके आधार पर जल्द ही मामले का खुलासा कर देने का दावा किया जा रहा है। वैसे लूट की घटनाओं का अंजाम देने के संदेह पर कई संदिग्धों को अब तक पुलिस अपने कब्जा में लेकर पूछताछ कर चुकी है, जिससे कुछ पुख्ता सबूत हासिल किए हैं। गौरतलब है कि 4 अगस्त की मध्यरात्रि को ताराटांड थाना क्षेत्र के मोहाली डी बुटपरिया के पास दर्जन भर अपराधी वाहनों से लूटपाट करते हुए नकद करीब बीस हजार रुपये व जेवरात समेत अन्य सामान लेकर चंपत हो गए थे। गिरिडीह से तीन पशु तस्कर गिरफ्तार। Jharkhand के गिरिडीह थाना क्षेत्र के सुखल जोरिया मोड़ के पास देवरी थाना प्रभारी सूरज कुमार के नेतृत्व में राधेश्याम चौधरी व बुद्धेश्वर उरांव आदि ने पुलिस बल के सहयोग से सघन वाहन जांच अभियान चलाकर बुधवार सुबह चार बोलेरो पिकअप वैन में लदे हुए कुल बत्तीस मवेशियों को पकड़ा। जानवरों से लदी वैन को पकड़कर बुधवार सुबह थाना लाया गया। इसके साथ ही दो चालक व एक तस्कर को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया।
इन मवेशियों में चौदह गाय, नौ भैंस, सात भैंस के बच्चे, दो गाय के बच्चे सहित कुल बत्तीस मवेशी शामिल हैं, जिनका थाना प्रभारी ने मवेशी चिकित्सकों से इलाज भी कराया है। ट्राइबल फिल्म फेस्टिवल में दिखाई गई नाची से बाची फिल्म। बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान में आयोजित Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 बुधवार को Jharkhand फिल्म फेस्टिवल में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय मंच पर प्रदर्शित संथाली, मुंडारी सहित हिंदी भाषाओं की फिल्मों का प्रदर्शन किया गया। राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड से सम्मानित फिल्मकार मेघनाथ और बिजू टोपो की फिल्म नाची से बाची और मुंडारी सृष्टि कथा के साथ श्री प्रकाश की फिल्म ईर दिखाई गई। स्नेहा मुंडारी की फिल्म आबुआ पाइका मुंडा समाज की पहली फिल्म है, जिसे राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय मंच पर प्रदर्शित किया जा चुका है। निरंजन कुमार कुजूर की फिल्म डिम्बी दुर्गा, सतीश मुंडा की जादूगोड़ा फिल्म समेत कई अन्य फिल्मों का प्रदर्शन किया गया। Jharkhand आदिवासी महोत्सव में गुरुवार को पेनल्टी कॉर्नर, रावह बवाडू जैसी फिल्मों को दिखाया जाएगा। वेतन भुगतान की मांग को लेकर 108 एम्बुलेंस सेवा के कर्मियों की हड़ताल शुरू। Jharkhand के 108 एम्बुलेंस कर्मियों का पिछले पाँच महीने से वेतन नहीं मिला है। वेतन भुगतान की मांग को लेकर कई जिलों के एम्बुलेंस कर्मी हड़ताल पर चले गए हैं। वहीं कई जिलों में एक दो दिनों में हड़ताल पर जाने की घोषणा की है। इसको लेकर 108 एम्बुलेंस कर्मियों का विरोध प्रदर्शन भी जारी है। बता दें, गिरिडीह समाहरणालय के समक्ष 108 एम्बुलेंस कर्मियों ने धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान चालकों ने स्वास्थ्य विभाग और संबंधित एजेंसी के खिलाफ नारेबाजी करते हुए बकाया वेतन के भुगतान करने की मांग की। इस बाबत मोहन कुमार दास, खुर्शीद अंसारी, मोहन कुमार, राहुल कुमार दास, नागेंद्र कुमार चौधरी, नंदलाल चौधरी, प्रकाश यादव समेत अन्य एम्बुलेंस चालकों ने बताया है कि वे सभी चालक के पद पर कार्यरत हैं, लेकिन कभी भी समय पर उनके वेतन का भुगतान नहीं होता है। धन्यवाद।